चर्चा जोर शोर से चल रही है कि JDU नेता उपेंद्र कुशवाहा पार्टी में रहेंगे या नहीं। इस बात को लेकर अटकलों का बाजार गर्म है। AIIMS में जब कुछ BJP नेताओं ने उनसे मुलाकात की तो इस चर्चा को और बल मिल गया है।
JDU संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा इन दिनों AIIMS में भर्ती हैं। BJP के कुछ नेताओं ने जब उनसे मुलाकात की तो उनकी BJP से नजदीकियों पर अटकलें तेज हो गई। जब बिहार के मुख्यमंत्री से उपेंद्र कुशवाहा के रुख को लेकर सवाल किया तो उन्होंने नपा तुला जवाब देकर अटकलों को और हवा दे दी।
उपेंद्र कुशवाहा जी को कह दीजिए हमसे बतिया ले। वो तो बाहर छोड़ के दो तीन बार गए फिर आए अपने। तब उनकी क्या इच्छा है हमको तो नहीं मालूम है।
नीतीश कुमार की बातों से ऐसा लगता है कि उनकी उपेंद्र कुशवाहा से आमने सामने या फोन पर बात नहीं होती है। वैसे उपेंद्र कुशवाहा के बारे में ये कहा जा रहा है कि उन्हें पहले खुद को डिप्टी सीएम बनाए जाने की उम्मीद थी, लेकिन नीतीश कुमार पहले ही साफ कर चुके हैं, JDU से कोई डिप्टी सीएम नहीं बनेगा। अगर उपेंद्र कुशवाहा नाराज हैं तो क्या नीतीश उनकी नाराजगी दूर करने की कोशिश करेंगे? इस पर नीतीश ने क्या कहा वो सुनिए।
अभी तो उनकी तबीयत खराब हमको पता चला है तो हम तो बाहर हैं, हालचाल ले लेंगे। लेकिन अब जो कोई बात आ रही है, वैसे तो सबको अपना अपना अधिकार है। देखिए, वैसे हमको जानकारी नहीं है।
फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में इतना ही। अब नजर डाल।